नमस्ते साथियों, आपके लिए रीट मेन एग्जाम 2023 के लिए मॉडल पेपर तैयार कर दिया गया है। इसमें 40 प्रश्न राजस्थान के भूगोल से हैं, 25 प्रश्न शैक्षिक परिदृश्य और निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम से लिया गया है और 10 प्रश्न शिक्षा मनोविज्ञान के हैं और 5 प्रश्न सूचना तकनीकी के हैं। इस तरह से कुल प्रश्न 80 लिए गए हैं और यह मॉडल पेपर पूरी तरह से आपके लिए तैयार किया गया है, इसलिए वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। आपके लिए यह वीडियो बड़ी मेहनत से तैयार किया गया है। अब चलिए हम वीडियो की शुरुआत करते हैं, अपना पेपर शुरू करते हैं। पेपर पेन लेकर के बैठ जाइए, देखते हैं आपके कितने सही होते हैं। चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है अरावली पर्वत श्रेणी के निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा सर्वोच्च शिखर है। जो इसमें फर्स्ट नंबर का जो क्वेश्चन है तो इसमें ऑप्शन चार दिए हुए हैं, नाहरगढ़, सज्जनगढ़, कुंभलगढ़ और तारागढ़। तो इसमें सर्वोच्च शिखर जो है वो अपना कुंभलगढ़ होगा, तो इसमें जो है कुंभलगढ़ वो हो वो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, थर्ड नंबर का। उसके बाद हम चलेंगे सेकंड क्वेश्चन पे। हमारा सेकंड क्वेश्चन है बबुल्ला क्या है। बबुल्ला, ठीक है, तो बबुल्ला एक प्रकार की आंधी है। तो इसमें है जो फोर्थ नंबर का जो है ऑप्शन वो हमारा सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि बबुल्ला एक प्रकार की आंधी है। और उसके बाद हम चलेंगे थर्ड नंबर के क्वेश्चन पे, वह है निम्नलिखित में से कौन सी नदी राजस्थान के आंतरिक अपवाह तंत्र से संबंध नहीं है। कौन सी नदी, ठीक है, इसमें नदी दिया है, निम्नलिखित में कौन सी नदी राजस्थान के आंतरिक अपवाह तंत्र से संबंध नहीं है, संबंधित नहीं है या संबंध नहीं है। तो इसमें है मित्री नदी हो जाएगा, फोर्थ नंबर का जो है इसमें फोर्थ नंबर अपना सही होगा, ठीक है। फिर हम फोर्थ क्वेश्चन पर चलेंगे, राजस्थान में आखेट निषिद्ध क्षेत्र है, तो मतलब कितने क्षेत्र आखेट निषिद्ध है। तो फोर्थ नंबर तो कुल तैंतीस है, तो तैंतीस, तो फर्स्ट नंबर एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम चलेंगे हमारे पाँचवें नंबर के क्वेश्चन पे, भूरी रेतीली मिट्टी में किस तत्व की अधिकता होती है। तो नाइट्रोजन, फॉस्फेट, कैल्शियम, अमोनिया, ठीक है, तो इसमें फॉस्फेट की अधिक होती है, तो हम दूसरे नंबर का हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद हम चलेंगे हमारे छठे नंबर के क्वेश्चन पे, तो यह है राजस्थान में बालरा कृषि एक प्रकार है। स्थानांतरित कृषि जो कृषि है वो किस प्रकार की है? तो यह है स्थानांतरित कृषि, शुष्क कृषि, आर्द्र एवं शुष्क कृषि, पर्वतीय कृषि। तो इसमें जो है वो पहला नंबर स्थानांतरित कृषि जो है सही हो जाएगा, ठीक है। तो स्थानांतरित कृषि एकदम सही है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन आता है सातवां नंबर का। इसमें दिया हुआ है 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में ग्रामीण महिला साक्षरता दर है। तो 2000 जो गांव की जो महिला है उनकी साक्षरता दर पूछ रहा है इसमें। तो इसमें जो है चार ऑप्शन दिए, उनचास पॉइंट छः, बावन पॉइंट एक, पैंतालीस पॉइंट आठ और इकतालीस पॉइंट तीन। तो इसमें थर्ड नंबर का जो है अपना पैंतालीस पॉइंट आठ वो एकदम सही हो जाएगा। उसके बाद हम चलते हैं आठवें क्वेश्चन पे। हमारा जो है खोया तू वस्त्र संबंधित है। तो एक वस्त्र है जो किससे संबंधित है, तो इसमें पूछा गया है मीणा जनजाति से, भील जनजाति से, या गरासिया जनजाति से, या सारिया जनजाति से। तो इसमें हो जाएगा दूसरा नंबर भील जनजाति से संबंधित है खोया तू वस्त्र, ठीक है। उसके बाद हमारा नवा क्वेश्चन आ जाएगा, राजस्थान में थायराइड के विशाल भंडार खोजे गए हैं। तो थायराइड के विशाल जो भंडार है वो किस जिले में खोजे गए हैं, ये है। तो जिले इसमें चार है, सीकर, चूरू, झुंझुनू, बीकानेर। तो इसमें हमारा जो है फर्स्ट नंबर सीकर जिले में सर्वाधिक खोजे गए हैं। उसके बाद हम चलते हैं दसवें नंबर पे। क्वेश्चन नंबर दस में है, राजस्थान में परमाणु ऊर्जा परियोजना कहाँ पर स्थित है, कहाँ पर है, ठीक है। तो ये तो सबको पता होगा, क्वेश्चन दस सबसे सीधा आंसर है, तो ये रावतभाटा में स्थित है, ठीक है। हर किसी को पता रहता है ये सब, मतलब बहुत कॉमन सा है, रावतभाटा में स्थित है, ठीक है। अब है हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन जो है, राजस्थान में देशी पर्यटक सर्वाधिक किस जगह आते हैं? जो राजस्थान में है देशी पर्यटक सर्व सर्वाधिक किस जगह आते हैं? तो इसका भी जो है सबसे ज़्यादा इसमें है अब अजमेर, माउंट आबू, जोधपुर, अलवर। तो इधर अजमेर में हमारे सबसे ज़्यादा आते हैं, तो फर्स्ट नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद चलते हैं हम हमारे सेकंड क्वेश्चन की तरफ। जयपुर मेट्रो की शुरुआत कब हुई? तो जयपुर में जो ट्रेन है मेट्रो, उसकी शुरुआत कब हुई थी, ठीक है। तो इसमें है 2014, 17, 15, 16। तो सभी को पता है, ये तो मतलब नॉर्मल सा क्वेश्चन है, 2015 में हुई थी। तो इसका है जो 2015 एकदम सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस पुरातात्विक स्थल को धूलकोट के नाम से भी जाना जाता है?
तो इसमें चार ऑप्शन आप देख सकते हो। तो किस पुरातात्विक स्थल को धूलकोट के नाम से जाना जाता है? इसमें चार ऑप्शन है, नवाना, बागौर, आहड़ और नागदा। तो इसमें जो है आहड़, आहड़ जो है वो एकदम राइट आंसर होगा, क्योंकि आहड़ ही पुरातात्विक स्थल को धूलकोट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो आहड़ है। ठीक है, फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है अपना अलाउद्दीन खिलजी ने किस वर्ष रणथंभौर पर अधिकार किया? तो रणथंभौर का जो किला है सवाई माधोपुर में स्थित है, उस पर अलाउद्दीन खिलजी ने कौन से वर्ष में अधिकार किया था? ठीक है, तो इसमें जो है ये है तेरह सौ एक। ठीक है, ये इसमें राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उसके बाद है अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, उसके बाद है हम्म, नथमल की हवेली कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो नथमल की हवेली जो है तो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसलमेर, करौली, भरतपुर, कोटा। तो नथमल की हमें हवेली कहाँ पर स्थित है? तो इसमें हो जाएगा जो फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है जैसलमेर, नथमल की हवेली जैसलमेर में स्थित है। ठीक है, तो उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। करणी माता का मेला कहाँ भरता है? तो देशनोक बीकानेर, कोलायत बीकानेर, तिलवाड़ा बाड़मेर, पिपलोद बाड़मेर। ठीक है, तो इसमें जो है देशनोक बीकानेर सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सत्रहवां, पिछवाई पेंटिंग का संबंध निम्न में से किससे है? तो इसमें मेड़ता, वृंदावन, पुष्कर, नाथ द्वारा। ठीक है, तो इसमें जो हो जाएगा फोर्थ नंबर का नाथ द्वारा एकदम सही हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गीदड़ नृत्य का संबंध किस स्थान से है? तो इसमें जो है मारवाड़, शेखावाटी, ढूंढना, बागड़। तो इसमें सेकंड नंबर का जो है मारवाड़ एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि मारवाड़ नहीं शेखावाटी, सॉरी, तो से, क्योंकि शेखावाटी ही गीदड़ नृत्य के संबंध है, क्योंकि यहाँ पर ही ये नृत्य जो सर्वाधिक होता है शेखावाटी में। ठीक है, उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, उद्योतन सूरी की कृति है। तो इसमें है वंशभास्कर, ब्रेड क्राय मंजरी, कला सरिता सागर या कुवलयामाल। ठीक है, तो इसमें जो है फोर्थ नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा, कुवलयामाल। ठीक है, उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ की वह रानी जो संत रैदास के आध्यात्मिक प्रवचनों से सर्वाधिक प्रभावित हुई। तो संत जो रैदास हैं उनके जो प्रवचन है जो सर्वाधिक प्रभावित होने वाली रानी है वो कौन है? तो इसमें है चंद्रपुरी बाई, मनसाबाई, रानी पद्मिनी और रानी सुमति डाली, ठीक है। तो इसमें जो है रानी सुमति डाली जो है सबसे सर्वाधिक प्रभावित हुई थी, जो फोर्थ नंबर का जो ये है ये एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा क्रांतिकारी आजीवन अंग्रेजों की पकड़ में नहीं आए? जो क्रांतिकारी थे, जो अंग्रेजों को भगाने के लिए जो मतलब जिन्होंने योगदान दिया था, वो क्रांतिकारी थे जो अंग्रेजों के कभी पकड़ में नहीं आए। तो प्रताप सिंह बारहट, केसरी सिंह बारहट, जोरावर सिंह बारहट या राव गोपाल सिंह खरवार। तो इसमें जो है जोरावर सिंह बारहट है, ये कभी पकड़ में नहीं आए थे, तो ये अपना थर्ड नंबर का जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट टी नामक आभूषण शरीर के किस भाग में धारण किया जाता है? तो बजट टी नामक आभूषण, ठीक है, तो शरीर के किस अंग में धारण किया जाता है? तो इसमें जो है ज़्यादातर आपको आभूषण पता ही है, गले में ही पहने जाते हैं। तो इसका भी दांत, नाक, कान, गला है, तो इसमें जो है फोर्थ नंबर का ऑप्शन है गला, ये एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पिछवाई का मुख्य विषय है, ठीक है, हाथियों की लड़ाई, प्रणाली लीला, श्री कृष्ण लीला, युद्ध प्रसंग। तो पिछवाई का मुख्य जो विषय है वो है श्री कृष्ण लीला। ये जो है श्री कृष्ण लीला, ये एकदम सही हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर। तो उसके बाद चलते हैं, पशु पक्षी को किस चित्रकला में विशेष स्थान मिला है? तो चित्रकला है जो मतलब चित्रकला के अंदर पशु पक्षियों को जो सर्वाधिक जो स्थान मिला है ना विशेष, वो किस चित्रकला में मिला है, कौन सी मतलब शैली है, ठीक है। तो इसमें है फर्स्ट बूंदी शैली, किशनगढ़ शैली, नाथद्वारा शैली, अलवर शैली। तो इसमें जो है बूंदी शैली जो है ये एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि बूंदी शैली में ही उसको सर्वाधिक स्थान मिला था पक्षियों को, ठीक है, एकदम विशेष जो स्थान मिला था पक्षियों को बूंदी शैली में से ही मिलता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोंगजी व जवाहर जी किस जिले के थे? डोंगजी और जवाहर जी थे वो किस जिले के थे, ठीक है। तो इसमें डोंगजी और जवाहर जी को आप सब जानते होंगे, तो वो है जो थर्ड नंबर है इसमें सीकर। डोंगजी और जवाहर जी सीकर जिले से थे। तो अगला चलते हैं, श्रीमती किशोरी देवी किस किस आंदोलन से संबंध रखती थी?
तो किशोरी देवी थी वो किस किस आंदोलन से संबंध रखती थी? तो इसमें बरण, सीकर, बिजोलिया, बीकानेर। तो श्रीमती किशोरी देवी थी वो सीकर आंदोलन, ठीक है, सीकर में जो आंदोलन हुआ था उससे संबंध रखती थी, ठीक है, सीकर आंदोलन से। और उसके बाद है नेक्स्ट, ठीक है, राजपूताना के किस राजघराने में प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था? राजपूत है, उनके जो राजघराने हैं, महल है, उसमें किस प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था? ठीक है, तो कौन से प्रजामंडल को दे रखा था? तो जैसलमेर प्रजामंडल है, तो जैसलमेर प्रजामंडल को नहीं दे रखा था, अलवर को भी नहीं था और जयपुर को भी नहीं था। तो इसमें जो था वो बचा अपना बीकानेर, तो सही आंसर है, तो बीकानेर को संरक्षण दे रखा था, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। प्रबंध कोश का लेखक कौन था? ठीक है, प्रबंध कोश था उसका लेखक कौन था? तो इसमें राजशेखर, सोमेश्वर, मेरोतंग, उमरदान, है ना, चार ऑप्शन इसमें है। तो इसमें जो है फर्स्ट नंबर का है अपना राजशेखर, तो यही था इसका लेखक, तो राजशेखर करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान का राज्य वृक्ष है, तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको तो आप आसानी से बता देंगे। रोहिड़ा है राजस्थान का राज्य वृक्ष, ठीक है, तो फर्स्ट जो है इसमें सही हो जाएगा, राजस्थान का राज्य वृक्ष है अपना रोहिड़ा, ठीक है, तो ये इसमें सही हो गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना के अंतर्गत राजस्थान सरकार द्वारा दूसरी बार गर्भधारण महिला को कितनी राशि प्रदान की जाती है? जो ये योजना है इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना, इसके अंतर्गत जो राजस्थान सरकार द्वारा है वो जो महिला, जो गर्भवती महिला होती है उसको कितनी मतलब राशि कितने रुपये उसे दिए जाते हैं, तो ये है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन है पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार। तो इसमें छः हज़ार जो है वो इसके अंदर दिए जाते हैं। तो सेकंड नंबर का हमारा क्वेश्चन हाँ ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर आगे देखते हैं, केंद्रीय शुष्क अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, तो केंद्रीय शुष्क अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब हुई थी? तो इसमें है उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ साठ और उन्नीस सौ इकसठ, ठीक है। तो इसमें सेकंड नंबर जो है वो एकदम सही हो जाएगा। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनसठ, ठीक है, ये एकदम सही है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
राजस्थान के किस जिले में राजस्थान का, राजस्थान के जैन मंदिर स्थित है, ठीक है। तो जैन मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है, राजस्थान के कौन से जिले में है? तो इसमें जो है भीलवाड़ा, हनुमानगढ़, सिरोही, टॉप टॉप, ठीक है, टॉप नहीं टॉप है ये, ठीक है, ये टॉप नहीं है गाइस, टोंक है, मिसप्रिंट हो गया था। तो इसमें है बत्तीस में जो है थर्ड नंबर अपने सिरोही में स्थित है ये, ठीक है, आपको पता होगा। जैन मंदिर जो है वो कहाँ है, सिरोही में, ठीक है। फिर है राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा सीमेंट उद्योग का केंद्र नहीं है? तो राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा सीमेंट उद्योग का केंद्र नहीं है, ठीक है। तो इसमें चार ऑप्शन है, निम्बाहेड़ा, गड़ेपान, ब्यावर और मोडक। तो इसमें गड़ेपान है ना, ये तीनों है और इसमें पूछा है नहीं है, कंफ्यूज मत होना। तो इसमें गड़ेफान एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है नेक्स्ट, राजस्थान के राज्यपाल को पहचानने और जिनके कार्यकाल में ही राष्ट्रपति शासन लगाया और हटाया भी गया है। तो राजस्थान के राज्यपाल, ऐसे राज्यपाल को पहचाने जिनके कार्यकाल में ही राष्ट्रपति शासन लगाया था और हटाया भी था, ठीक है। तो ये चार है, संपूर्णानंद और हुकुम सिंह, एम चेन्ना रेड्डी और रघुकुल तिलक, ठीक है। तो इसमें रघुकुल तिलक है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो रघुकुल तिलक के काल में ही किया गया था, उनके कार्यकाल में ही शासन को हटाया भी गया था, राष्ट्रपति शासन को, और लगाया भी था, ठीक है। उसके बाद है निम्नलिखित में से राज्य का वास्तविक कार्यपालिका प्रधान कौन है? जो राज्य होता है उसका वास्तविक कार्यपालिका प्रधान कौन है? तो ये तो आपको सबको पता है, मुख्यमंत्री होता है, ठीक है। तो राज्य का वास्तविक कार्यपालिका प्रधान कौन है? अपना मुख्यमंत्री, ठीक है। तो मुख्यमंत्री सही हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राजस्थान विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या है, मतलब कितनी सदस्यों की संख्या है? ये भी क्वेश्चन बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो राजस्थान विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? तो ये आपको फिक्स है, कभी भी पूछ ले तो इसकी सदस्यों की संख्या 200 है, ठीक है। विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या 200 है, ठीक है। वर्तमान समय में आगे कुछ बढ़ा दी जाए घटा दी जाए पता नहीं है। उसके बाद आगे चलते हैं।
देश में कुल कितने उच्च न्यायालय कार्य है? मतलब हमारे जो भारत देश है उसमें कुल कितने उच्च न्यायालय है? ठीक है, तो देश में कुल कितने उच्च न्यायालय है? तो उच्च न्यायालय कितने हैं वो बताने हैं। तो इसमें ऑप्शन है पहला बीस, पच्चीस, बाईस और छब्बीस। तो इसमें है आपको ये जो है पच्चीस, पच्चीस उच्च न्यायालय है हमारे देश में, ठीक है। और सर्वोच्च न्यायालय तो आपको पता ही है कितना <laughs> बताने की जरूरत नहीं है, बाकी पच्चीस है उच्च न्यायालय। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में राज्य सचिवालय में स्थित विभाग कहलाते हैं। प्रशासनिक विभाग, निदेशालय, कार्यकारी विभाग और प्रभाग, ठीक है। तो इसमें जो है प्रशासनिक विभाग कहलाते हैं। तो ये है फर्स्ट नंबर का आपका एकदम सही है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राजस्थान लोक सेवा आयोग अपने किए गए कार्य के बारे में वार्षिक प्रतिवेदन को प्रस्तुत करता है। तो यह राज्यपाल, राष्ट्रपति, शासन राज्य या विधानसभा, ठीक है। तो इसमें राज्यपाल जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो राज्यपाल एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन कब हुआ? राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन कब हुआ था? ठीक है, तो इसमें ऑप्शन चार ऑप्शन दे रखे हैं, उन्नीस सौ अट्ठानवे, निन्यानवे और दो हज़ार और दो हज़ार एक, ठीक है। तो इसका उन्नीस सौ निन्यानवे में इसका गठन किया गया था, ये सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायत से संबंधित है, से संबंधित मतलब कौन सी डेट है वो संबंधित है। तो इसमें चार ऑप्शन उन्नीस मार्च, सॉरी हाँ उन्नीस मार्च, उनतीस मार्च, अट्ठाईस मई और ये जो है बता नहीं रखा, बाकी आपको बताना है, शायद मिसप्रिंट बहुत हुआ है सॉरी। तो इसमें फर्स्ट जो है आप, आप इतना याद रखें कि इसमें उनतीस मार्च है, ठीक है। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची पंचायत से संबंधित जो डेट है वो उनतीस मार्च है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है अपना, जिला स्तरीय प्रशासन का, जिला स्तरीय प्रशासन का प्रधान कौन होता है?
तो इसमें है मुख्य सचिव, जिलाधीश, जिला प्रमुख, उक्त में से कोई नहीं। तो ये कोई नहीं तो होगा नहीं, ठीक है। तो इसका जो वो प्रधान होता है वो कौन होता है? सेकंड नंबर का अपना हो जाएगा जिलाधीश, ठीक है। फिर अगला चलते हैं फोर्टी थ्री, स्वस्थ धरा खेत हरा नारा है। तो ये नारा है स्वस्थ धरा और खेत हरा, ये मतलब कौन सी योजना के अंदर ये नारा था? तो इसमें परंपरागत कृषि विकास योजना का, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का, कृषि वानिकी परमिशन का, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का। तो इसमें जो है स्वस्थ धरा, तो समझ आ रहा है कि जो भूमि है वो स्वस्थ होनी चाहिए, तो भूमि में जो मृदा है वो स्वस्थ होनी चाहिए और तो खेत हरा होगा। तो इसमें मृदा के बारे में दिया गया है, तो सेकंड जो ऑप्शन है हमारा, ठीक है, मृदा के बारे में इसमें बताया गया है, तो ये एकदम सही हो जाएगा, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शिक्षा दर्शन कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया था? ठीक है, शिक्षा दर्शन कार्यक्रम कब प्रारंभ किया था? डेट है इसमें एक जून 2020 से बाईस जून 2020, ग्यारह मई 2020, पाँच जून 2020। तो ये एक जून को, मतलब एक जून 2020 को तब से प्रारंभ किया गया था। तो इसमें जो है फर्स्ट ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शाला दर्पण पोर्टल कब शुरू किया गया था? ठीक है, तो इसमें डेट दे रखी है बारह फरवरी 2016 को, बारह फरवरी 2017, बारह फरवरी 2019, बारह फरवरी 2021। तो आपको इसमें ऑप्शन तो दे रखा है, बाकी वहाँ कुछ भी दे सकता है, बाकी डेट तो बारह फरवरी फिक्स दे रखी है, बस आपको इसमें जो है कौन से ईयर में हुआ था वो याद रखना है। तो इसमें तो जो है बारह फरवरी 2016 को किया था, तो ये आपका ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अब तक कितनी बार शिक्षा नीति बनाई? जो शिक्षा नीति भारत में बनाई बनाई जा चुकी है कई बार, तो कितनी बार बनाई जा चुकी है? तो इसका ऑप्शन है आठ सात चार तीन। तो इसमें जो तीन है वो एकदम करेक्ट आंसर है। तीन बार जो है शिक्षा नीति बनाई जा चुकी है भारत में। फिर वो सैंतालीसवां है, राजस्थान निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार नियमावली 2011 में कितने नियम उल्लेखित है?
जो नियमावली है राजस्थान निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार, तो इसके अंतर्गत कितने नियम उल्लेखित है? तो इसके अंतर्गत देखते हैं छब्बीस, उनतीस, सत्ताईस और अट्ठाईस, ठीक है। तो इसमें जो नियम उल्लेखित है वो उनतीस नियम है, ठीक है, याद रखना, बोलना नहीं, उनतीस नियम उल्लेखित किए गए हैं। फिर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट, ठीक है। राज्य सरकार ने निजी विद्यालयों में आरटीआई, आरटीई के तहत निःशुल्क प्रवेश कब से प्रारंभ किया? तो निःशुल्क प्रवेश है वो कब से प्रारंभ किया था राजस्थान सरकार ने निजी विद्यालयों में? तो इसमें दो हज़ार ग्यारह बारह, बारह तेरह, तेरह चौदह या चौदह पंद्रह, ठीक है। तो इसमें दो हज़ार बारह तेरह से जो है वो स्टार्ट किया था, ठीक है। तो बारह तेरह एकदम सही है। फिर आगे चलते हैं, वर्षा जल एकत्रित करने के लिए बनाया गया हौद क्या कहलाता है? तो वर्षा का जल है उसको एकत्रित करते हैं, वर्षा के पानी को, उसका हौद क्या कहलाता है? तो इसका सिंपल सा है ये तो। इसमें दूसरा जो है टाका, वो आप जानते हो, एक कुएँ की तरह बना के और छत का पानी हो या कुछ भी हो उसको पाइप को उसमें छोड़ा जाता है, जो कि उसमें एकत्रित हो जाता है, ठीक है। तो इसमें जो है सेकंड नंबर का वो एकदम सही है। आगे चलते हैं, राजस्थान के प्रसिद्ध चांद बावड़ी स्थित है। तो ये तो बहुत बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। तो राजस्थान का ये तो मतलब चांद बावड़ी एक आवानेरी, आपने ये तो सुना ही होगा, ये पहले बता दूं मैं, आवानेरी में स्थित है। आपने ये नाम हमेशा साथ ही बोला जाता है अक्सर, आवानेर की चांद बावड़ी, ठीक है। तो ये आवानेरी, आवानेर है ये, आवानेर की चांद बावड़ी, ठीक है। तो इसमें फोर्थ नंबर एकदम सही हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मोरनी मोड़ना किस जनजाति से संबंधित है? ठीक है, मोरनी मोड़ना किस जनजाति से संबंधित है? तो भील, मीणा, गरासिया, सहरिया। तो मीणा जाति से संबंधित है गाइस ये, ठीक है, मीणा जाति से संबंधित है। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, रेलवे की छोटी लाइन राजस्थान में कौन से ज़िले में है? जो रेल, रेल लाइन है उसमें जो छोटी लाइन कौन से ज़िले में है? अलवर, धौलपुर, भरतपुर या सवाई माधोपुर। तो अलवर में नहीं है, भरतपुर में नहीं है और सवाई माधोपुर में भी नहीं है। तो ये सेकंड जो है धौलपुर, यहाँ पर वो है, तो धौलपुर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है शैक्षिक प्रौद्योगिकी के विशिष्ट दृष्टिकोण में शामिल नहीं है। तो इसमें है हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, सिस्टम दृष्टिकोण, दार्शनिक दृष्टिकोण, जो इसमें शामिल नहीं है पूछा है, कंफ्यूज मत होना, उसमें ये भी पूछता है कि शामिल है और ये भी पूछ सकता है कि शामिल नहीं है। तो इसमें है शामिल, इसमें पूछा है शामिल नहीं है, तो दार्शनिक, रुको गाइस थोड़ा एक मिनट, सॉरी, तो इसमें जो है दार्शनिक दृष्टिकोण जो है इसमें शामिल नहीं है, तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा फोर्थ नंबर का दार्शनिक दृष्टिकोण। नेक्स्ट क्वेश्चन है साइकोलॉजी, साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई? ठीक है, तो इसमें चार भाषा जो है दे रखी है, स्पेनिश, लेटिन, रूट और अंग्रेजी। तो ये लेटिन भाषा से हुई थी, ठीक है, इसकी उत्पत्ति, तो लेटिन भाषा एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है विकास में सम्मिलित है, तो इतना तो आप जानते होंगे, विकास अधिक प्रवृत्तिकरण, ठीक है, और अधिक परिपक्वता, अधिक प्रगति, सभी। तो इसमें तो सभी है, सभी प्रकार से होना चाहिए विकास तो, तो इसमें जो है फोर्थ नंबर एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया? जो सामाजिक अधिगम है उसका सिद्धांत किसने दिया था? ठीक है, है बंडूरा, इसमें देखो फर्स्ट है बंडूरा दे रखा है, कुर्ट लेविन दे रखा है और मस्लो और वॉटसन, ठीक है। तो किसने दिया था? तो जो बंडूरा है इसने दिया था, तो ये बंडूरा फर्स्ट सही है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, व्यक्तिगत विभिन्नता का क्षेत्र है, मतलब जो व्यक्ति को जो भेदभाव किया जाता है व्यक्ति के साथ असमानता, तो उसका जो विभिन्नता का क्षेत्र है, ठीक है। तो लिंग भेद भी होता है व्यक्ति में, तो लिंग भी आता है, शारीरिक रचना, शारीरिक रचना भी आती है, रंग कैसा है वैसा है, और मानसिक योग्यता है, दिमाग से मतलब कैसा है, कितना कोई पागल है कोई कैसा है, तो उस, उसके लिए भी मानसिक योग्यता भी, ठीक है, उसके उससे भी भेदभाव किया जा सकता है। तो इसमें जो है चारों तीनों जो है एकदम सही है, तो इसका तीनों ये ठीक है करेक्ट आंसर हो जाएगा यह सभी। नेक्स्ट चलते हैं, रेखा को निम्नलिखित में से कौन सी व्यक्तित्व मापन की मनोविश्लेषणात्मक विधि नहीं है? रेखा कौन निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति मापन की मनोविश्लेषणात्मक विधि नहीं है? ठीक है, तो इसमें हो जाएगा अपना, तो चार ऑप्शन दिए है। पहले तो साक्षात्कार, मुक्त सहचार्य, शब्द साहचर्य, सपना विश्लेषण। तो इसमें जो है साक्षात्कार हो जाएगा, ठीक है। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, कितने माह में शिशु के दांत आने प्रारंभ हो जाते हैं? तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ये तो आपको बस लिख के आ जाना है, आप सभी को पता होगा कितना होता है। तो कितने मतलब माह के अंदर आने लग जाते हैं, तो इसका छः माह लिख देना, ठीक है। मतलब बच्चा आधे साल का ऐसा हो जाता है तो आने लग जाते हैं, ये सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का निर्माण के योग से होता है। किन के योग से होता है मानव शरीर का निर्माण? तो ऊतक इसमें दे रखा है कोष, ठीक है, कोष दे रखा है, ऊतक, हड्डियाँ, नसों। तो किसके योग से इसका योग पूछा है, ठीक है, तो किसके योग से मानव शरीर का निर्माण होता है? तो ठीक है, कोषों के योग से होता है, ठीक है, हड्डियाँ वगैरह मत लिखाना, कोषों के योग से होता है। समुद्र में तैरते हुए हिमखंड ने मन की तुलना किसने की थी? ठीक है, तो है Crow and Crow, Crow and Crow, Rorschach, Sigmund Freud और गैरेट, ठीक है, तो इसमें जो है सिगमंड फ्रायड, ठीक है, ये करेक्ट आंसर होगा। व्यक्तित्व शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द हुई? तो व्यक्तित्व व्यक्तित्व है उस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई थी? ठीक है, तो पर्सोना, पर्सन, पर्सनल, पर्सनैलिटी, ठीक है, तो इसमें जो लैटिन भाषा का के किस शब्द से हुई थी? तो ये पर्सनल, ये सब तो मतलब लैटिन शब्द है नहीं, इंग्लिश का है। पर्सनैलिटी, पर्सनल, पर्सोना, ये शायद हिंदी का है कुछ पता नहीं, तो इसका पर्सन हो जाएगा, ठीक है, पर्सन नहीं, पर्सन भी है इंग्लिश का, तो इसमें पर्सोना जो फर्स्ट नंबर का है वो हो जाएगा, ठीक है, एकदम करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं, बुद्धि शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? ठीक है, तो बुद्धि जो शब्द है उसका सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, बकिंघम, गोल्टन, वुड्रो, वुडवर्क। तो ये है गोल्टन ने इसका किया था सर्वप्रथम प्रयोग, तो गोल्टन करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम किसके बिना संगम संभव नहीं है? ठीक है, अधिगम किसके बिना संभव नहीं है? शिक्षक, छात्र, प्रेरणा, समाज, ठीक है, तो अधिगम तो मतलब प्रेरणा के बिना बिल्कुल संभव नहीं है। शिक्षक भी हो छात्र भी हो लेकिन प्रेरणा नहीं हो तो ये संभव नहीं है। नेक्स्ट अपना, व्यक्ति के भेद में हम पाते हैं, व्यक्ति का जो भेदभाव होता है व्यक्ति के साथ, उसमें हम हमें मतलब क्या देखने को मिलता है, ठीक है, विचलनशीलता, प्रतिमान, ए और ब दोनों उपयुक्त कोई नहीं। तो विचलनशीलता भी देखने को मिलती है और प्रतिमान भी देखने को मिलता है, तो ये जो है दोनों ही जो ऑप्शन है वो एकदम सही है। तो दोनों को मतलब ए और ब दोनों, ठीक है, दोनों ऑप्शन सही है। और फिर है एडीएच है, ठीक है। तो एडीएच जो है वो क्या है? पठन विकृति, संप्रेषण विकृति, वाणी विकृति या अवधान विकृति। तो अवधान जो विकृति है वही एडीएच होता है, ठीक है। इसके बाद है सिक्सटी फोर है अपना, नहीं सिक्सटी सेवन है। कार्य का आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया है। जो कार्य का प्रारंभ भी करना और उसका मतलब चलते हुए रहना और नियमित मतलब बिना लगातार, ठीक है, नियमित करने की प्रक्रिया क्या है, ठीक है। तो इसमें प्रेरणा, संवेदना, सीखना, प्रत्यक्षीकरण, ठीक है। तो इसमें जो है प्रेरणा है, ठीक है, तो प्रेरणा एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है अपना स्टेट, समायोजन की प्रक्रिया में कौन सा लक्षण पाया जाता है? कुंठा, तनाव, संवेगात्मक स्थिरता, साहसी एवं समस्या समाधान युक्त व्यवहार। तो समायोजन की प्रक्रिया में उसमें कौन से लक्षण पाया जाता है? तो ये तो वही है, समायोजन की प्रक्रिया में साहसी एवं समस्या समाधान युक्त व्यवहार पाया जाता है। तो जो फोर्थ नंबर का आपका हम्म, वो सही होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम बना। तो ये भी बहुत मोस्ट जो है क्वेश्चन है, टेंथ क्लास में अक्सर यह पूछा जाता है और आपके भी बहुत मोस्ट क्वेश्चन, ठीक है। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम बना, तो सूचना और प्रौद्योगिकी अधिनियम जो बना था वो 2000 में बना था, सन 2000 में, ठीक है। तो 2000 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आधार कार्ड संख्या में कितने अंक होते हैं? जो आधार कार्ड है, जो आपका मतलब अब जो आपकी भारत के नागरिक हो उसका जो प्रूफ है वो अब आधार कार्ड को ही माना जाता है। तो आधार कार्ड संख्या में कितने अंक है? तो आपको सभी को पता होगा आधार कार्ड संख्या में कितने अंक है। तो आधार कार्ड संख्या में बारह अंक होते हैं, ठीक है। तो आधार कार्ड संख्या में बारह अंक होते हैं। तो आपका जो है फर्स्ट नंबर का एकदम सही है, ठीक है। फिर नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, एक गीगाबाइट किससे संबंधित है? गीगाबाइट जो आपके होते हैं एम बी, जी बी, जो आप के बी जो यूज करते हो, मेगावाट, गीगावाट, ठीक है, गीगावाट, ठीक है। तो इसमें पूछा है गीगाबाइट किससे संबंधित है, ठीक है। इसमें है एक, एक हज़ार चौबीस, वो तो फिक्स है एक हज़ार चौबीस, लेकिन आपको ये याद रखना है पेगाबाइट, किलोबाइट, बाइट, मेगाबाइट, ठीक है। तो एक हज़ार गीगाबाइट, तो आपको पता है गीगाबाइट यानी जी बी होता है।
और जीबी तो एक एक जीबी में कितना एमबी होता है? एक हज़ार चौबीस एम बी होता है। और एमबी को क्या कहते हैं? मेगाबाइट। तो इसका जो है एक हज़ार चौबीस, तो फोर्थ नंबर का जो है ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ये एकदम सही है, इसको आप आसानी से कर सकते हो, कोई इतना हार्ड क्वेश्चन नहीं है, लेकिन अक्सर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से ही वाणिज्य का भाग है, मतलब बताना है कि निम्न में से वाणिज्य का भाग कौन सा है, ठीक है। तो ई व्यापार ये भी है, ई बैंकिंग ये भी है और ई शॉपिंग तीनों है, तो तीनों है उपरोक्त सभी, तो ये भी है, ये भी है और ये भी है, तो ये अपना उपरोक्त सभी एकदम सही हो जाए, ठीक है, सभी है, ठीक है। फिर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, राजस्थान राजस्थान की प्रसिद्ध निशानेबाज अपूर्ति चंदेला ने किस वर्ष आयोजित राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता? यानी कौन से वर्ष में उन्होंने है स्वर्ण पदक जीता था? 2014, 2018, 2010 या 2022? तो उन्होंने 2014 में जीता था, ठीक है। तो 2014 सही हो जाएगा, इनमें तीनों गलत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, 2010 के राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक विजेता कृष्णा पूनिया निम्न में से किस खेल से संबंधित है? 2010 के जो राष्ट्रमंडल खेलों में है उसमें जो स्वर्ण पदक जीतने वाले जो कृष्ण पूनिया है वो किस खेल में उन्होंने स्वर्ण पदक जीता है? तो इसमें है तीरंदाजी, निशानेबाजी, डिस्कस थ्रो, बैडमिंटन, ठीक है। तो तीरंदाजी में भी नहीं जीता था, निशानेबाजी में भी नहीं जीता था, बैडमिंटन में भी उन्होंने मतलब नहीं, तो डिस्कस थ्रो के खिलाड़ी थे वो, तो ऑब्वियस सी बात है इसमें ही जीतेंगे, तो डिस्कस थ्रो जो है फिर करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है अपना, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना को कब से लागू किया गया? ये योजना है, सबको पता होगा इसके बारे में, तो इसको कब लागू किया गया था? तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है एक मई 2021, तो ये एकदम सही है। बाकी एक मई 2020, 21, 20 ये गलत है। पहली बात तो 2021 को चालू किया गया था और मई में चालू किया गया था, अब मई 2021, ठीक है, तो एक मई 2021 को चालू किया गया था, ठीक है। जो फर्स्ट है वो सही है। नेक्स्ट है अपना, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई? राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र की स्थापना, ठीक है, जो पंचवर्षीय योजनाएँ होती है उनमें कौन सी योजना के दौरान की गई थी? तो इसमें है, पहला है ग्यारहवीं योजना, दूसरा है सातवीं, पांचवी और चौथी, ठीक है। तो सातवीं जो योजना थी सातवीं जो पंचवर्षीय योजना थी उसके अंतर्गत इसकी जो है सरसों अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना राजस्थान का वर्तमान राज्यपाल, ठीक है। बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, राजस्थान का वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, श्री कालराज मिश्रा एकदम सही आंसर है, मदन पाल भी नहीं है, तो ये जो है आपका सही आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष कौन है? ये भी बहुत सीधा क्वेश्चन है। तो राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष, ठीक है, तो फर्स्ट है Shri C P Joshi, Venkaiah Naidu, A K Nathan, M H Mishra. तो श्री सी पी जोशी है, ठीक है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्री सी पी जोशी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका वर्तमान में राजस्थान में कितने मंडल है? ठीक है, तो वर्तमान में राजस्थान में कितने मंडल है, ये भी बहुत सीधा क्वेश्चन है, तो सबको पता है वर्तमान में राजस्थान में सात मंडल है, ठीक है। ये गलत, ये गलत, ये गलत, जो सात मंडल वर्तमान में राजस्थान में ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट है अपना राजस्थान के वर्तमान राज्यपाल का नाम क्या है? राजस्थान के वर्तमान जो राज्यपाल है उनका नाम क्या है? तो इसमें जो है कल्याण सिंह, मुरली मनोहर, कृष्ण कुमार, मुकेश पंचोली। तो फर्स्ट कल्याण सिंह, ठीक है। राजस्थान के वर्तमान राज्यपाल कौन है? कल्याण सिंह, ठीक है। धन्यवाद। तो ये था पेपर, ठीक है।
ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसे ही मॉडल पेपर आपके लिए लाते रहेंगे, उसके लिए आप वीडियो पूरा देखिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको कैसा मॉडल पेपर चाहिए। उसी के लिए, उसी के अनुसार हम आपको मॉडल पेपर तैयार करेंगे अपनी टीम से कह करके। धन्यवाद।